हेलो गाईस आज का वीडियो भौते जित खमाल का ऊने वाला है गाईस जैसा कि आपने वीडियो के स्टार्टेंग में जिस रिछल सब्यारिल भी डारल यस टहश बीडियो को देखा दोंस्तों आज मैं आपको कुछ इस तरह की हिंदी सारी इस टह़ही बना कर सिखाने वाला ह यहां पर अपने खोदि के फोटू को एंड को एंड तक बिना स्किप किये। और अगर आप मेरे चैनल को सस्काइब करके और लोटवर्चन कोन करता हूं क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूं तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं गाइस आपको इस वीडिको डिप के सर में अल्लाइट मुसन अपकी लिंक के मिल जाएगी तो आपको लिंक पर क्लिक करके अल्लाइट मुसन अपको डाउलोड करना है गैस अगर आपको अलाइट मोसन प्रो आप चाहिए है तो आप मेरे टेलियाम चैनल को जोईन करके अलाइट मोसन प्रो आपको डाउनलोड कर सकते हैं आपको मेरे टेलियाम चैनल की लिंक के सिबीन को डिप किसने में जाएगी तो आपको लिंक बार क्लिक करके अल्लाइट मोशन फिर वो आपको डाउनलोड कर लेना है डाउनलोड होने की बाद अल्लाइट मोशन अपको उपन करना है अल्लाइट मोशन अप उपन करते ही मिल रहा है बैक्ग्राउंड वाला इसमें आपको बैक्ग्राउंड को स्लेट करना है आपको नीचे का उप्सान मिल रहा है क्रेट प्रोजेक्ट इस पर आपको लिक करना है क्लिक करते ही गाईस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा तो आपको नीचे का बकुर्ट को भी सहमें सेने कर सकते हैं तो यह फार गाइस इस बालपेपर कुस्रेक्ट करेंगे लिचे कॉप्स का बेद्र हो रख वे करना है यह अजदाट से .... इसपर हो रिक टोरिंगे लेगा खरेक फ़ेले सकीणिस पर हो रेक करना है एकले करते ही आपrail पहले पर फूल स्कीन में लग जाएगा आपको नीचे एक ओप्सान मिल रहा है इस्पर आपको बहुत करना है क्लेख सच करेंस ग्हाइज क्लेक करते ही कहई साइच्च पडेशन वारी इफ अइपक्ड देखने ने को מד पूली करना है क्लिक होने का दीचे आपको एक option मिल रहा है यहां पर आप खूलिक करना है गाईस आपको saturation को right side में scroll करना है इस तरह से scroll करते ही गाईस आपके बाल पीपर का color change तरह से आपको इफेक्ट को से मं लगाए रहा है यहां पर आप रूली करना है कि आइस आपको नीचे पंडाया है फ्रस्त पुर्श के subsequent करना है क्लिक होने काद आपको यहां सेक्लिय एक praktे अलों करना है इस तरहि से आपको र्यटर इंगल को स्चेट करना है इस तरह से ल॥ंब ऐना है आपको नीचे एक option में रहा है color and fill इस पर आप उनी करना है click होनी को यहाँ पर आपको होनी करना है इस तरह से guys आपको इसकी line को अच्छे से set करना है इस तरह से आपको इसकी line को अच्छे से set कर लेना है आपको नीचे black वाली color पर click करना है क्लिक होने काद यहाँ पर गाइस आपको इसमें क्लिक करना है क्लिक होने काद आपको इसकी लाइन को नीचे साइड में इसको स्क्रॉल करना है इस तरह से तो गाइस आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर फाइट ग्राउंड लग चुका है इस तरह से गाइस आप इस लाइन मैं इस color को यहां पर लगा दिया है आप इस तरह से किसी भी color को इसमिए लगा सकते हैं तो हम इस वाले color को सिमेख कर लेंगे इस तरह से हमने color को select कर लेंगे यहां पर आप फेम बोलक्त करना है तो तो यहां से आपको एक सायरी PNG लेटर को इसमें सेलेट करना है, गाइस इस वीडियो को बनाने में जो भी वीडियो एफेक्ट साउंड यूज होंगे, आपको उन सभी का लिंक के इस वीडियो को डिप किसमें मिल जाएगा, तो इस तरह से गाइस आपको सायरी लेटर इमेज को इसमें सेलेट करना है, नीचे एक उपसर मिला है, पर आपको लिक करना है, क्लिक करते ही गाइस आप देख सकते हमारी सायरी स्कीन पर आजच चुकी है, इस तरह से आपको सायरी को अच्छे सेलेट करना है, तो guys आप देख सकते हैं हमारी वीडियो कुछ इस तरह से यहां पर edit हो चुकी है आप guys यहां पर आपको हुलिक करना है guys आपको प्लेस और option पर क्लिक करना है click होने के बाद यहां से guys आपको इसे में एक और rectangle को select करना है इस तरह से आपको इसको select करना है आपको इसको खीच कर नीचे side में इसको लाना है इस तरह से guys आपको नीचे का option पर एड़िट, save इस पर आप भूलिक करना है click होने के बाद आपको इसकी लंबाई, चोड़ाई को अच्छे से set करना है यहां से आप इसकी लंबाई और चोड़ाई को set कर सकते हैं तो इस तरह से हम इसको set कर लेंगे इस तरह से guys आपको भी अच्छे से इसकी लंबाई को set करता है अब guys आपको नीचे एक option पर रहा है color वाला इस पर आपको लिक करना है यहां पर guys आपको इसमें click करना है click होने को आप guys इसको आप अच्छे से set कर सकते हैं आप इसमें जो भी color लगाना चाहते है आपको नीचे एक option मिल रहा है color वाला इस पर आपको लिक करना है यहां पर guys आपको इसमें white color को select करना है select होने काद और यहां पर guys आपको इसमें red color को select करना है इस तरह से guys आपको color को इसमें select करना है तो आप देख सकते हैं हमारी line कितनी amazing तरह से यहाँ पर set हो चुकी है guys यहाँ पर हम इसमें अपनी Instagram ID को लिखेंगे तो आपको नीचे एक option मिल रहा है plus or less पर आपको लिख करना है click होने काद आपको test पर click करना है यहाँ पर guys आप अपनी Instagram ID को भी इसमें लिख सकते हैं तो यहाँ पर हम Instagram ID को इसमें लिख देंगे guys आप देख सकते हैं मैंने Instagram ID को इसमें लिख दिया है अब आपको उपर एक option मिल रहा है Robo2 Regular इस पर आपको लिख करना है click होने काद यहाँ से guys आप इसमें font को select कर सकते है जो भी font आप इसमें लराना चाहते हैं तो इस वाले font को हम इसमें select करना है आपको यहाँ पर एक और option मिल रहा है यहाँ पर आपको पूलिक करना है click होने के वाद आपको इसके size को से आप इसके size को set कर सकते हैं तो हम इसकी size को इतना रख लेंगे आपको एक और option मिल रहा है color वाल एस पर आपको करना है यहाँ से guys आप इसमें color को select कर सकते हैं तो इसमें हम black color को select कर लेंगे guys आपको right वाले option पर ख्लिक करना है तो guys आपको इस तरह से Instagram ID को नीचे side में अच्छे set कर लेना है तो guys आप देख सकते हैं हमारे Instagram ID भी यहाँ पर set हो चुकी है अब guys आपको नीचे एक option में लहा है पहला स्वाला इस पर आपको ख्लिक करना है क्लिक होने काद image and video पर ख्लिक करना है यहाँ से guys आपको view wall पर ख्लिक करना है view wall पर क्लिक करते ही आपको मौल के फोल्डर ओपन हो जाएंगे तो यहाँ से guys आपको इसमें एक पार्टी कल एफेक्ट वीडियो को select करना है आपको एफेक्ट वीडियो की लिंक के इस वीडियो को डिपके समय मिल जाएगे आपको नीचे एक option मिल रहा है blending and opacity इस पर आपको लिक करना है क्लिक होने का आपको lighten वाले option पर ख्लिक करना है screen वाले option पर ख्लिक करना है इस तरह से हमारी particle effect वीडियो लग जाएगी तो आप देख सकते हैं अभी हमारी वीडियो कुछ इस तरह से याडिट हो चुकी है आप guys आपको इसे में sound को select करना है नीचे एक option मिल रहा है प्लास वाले इस पर आपको लिक करना है click होने का image and video पर ख्लिक करना है view वाले पर ख्लिक करना है यहां से guys आपको इसमें एक sound वीडियो को select करना है guys आपको इस वीडियो की link के इस वीडियो को div condition मिल जाएगी तो आपको link पर क्लिक करके sound वाले वीडियो को download कर लेना है इस तरह से guys आपको वीडियो को इसमें select करना है select होने काद आपको नीचे एक option मिल रहा है as पर आइडätta को निकालना है, तो guys आप देख सकते हैं, हमारी video में sound लग चुका है, guys आपके जो sound की layer है इस layer के बरावार आपको सभी layer को करना है तो आपको layer पकलिक करना है click होने को आद एंड में जाना है इस तरह से और यहाँ पर आपको कलिक करना है तो guys आप देख सकते हमारी layer automatic 4 सेक्ड तक लंबी हो चुकी है इसी तरह से guys आपको सभी layer को वीडियो के तरह से यहाँ पर edit हो चुकी है अब guys आपको इसमें borderline को भी इसमें लगा सकते हैं आपको नीचे एक option मिल रहा है पर आपको ख्लिक करना है click होने का image end वीडियो पर ख्लिक करना है view और पर ख्लिक करना है यहाँ से आपको एक borderline को इसमें select करना है आपको इस borderline की link के से वीडियो को डिप के सने मिल जाएगी तो आपको link पर ख्लिक करके borderline को डाउनलोट कर ले रहा है इस तरह से guys आपको borderline को select करना है नीचे एक option मिल रहा है पर ख्लिक करना है क्लिक करते ही आपकी borderline वीडियो में add हो जाएगी तो आप देख सकते हैं हमारी वीडियो को इस तरह से यहाँ पर edit हो चुकी है guys आपको borderline की layer को भी 4 से किने तक लंबा कर देना है यहाँ पर आपको ख्लिक करना है क्लिक करते हैं आपको बोड़ लाने के लिए चार सिकेड़ें तक लंबी हो जाएगी गाइस अब हम वीडियो को चला कर देखेंगे गाइस आप देख सकते हमारी वीडियो कितने आमेजिंग तरह से यहां पर एड़िट हो चुकी है आप गाइस आपको इस वीडियो को सेप करना है सेप करने के लिए आपको उपार एक उप्सन मिल रहा है यहां पर आपको खुलिक करना है क्लिक होने के लिए आपको बीडियो वाले उप्सन पर खुलिक करना है यहां से guys आपको वीडियो की quality को select करना है जिसे भी quality यहां आप वीडियो को download करना चाहते हैं तो यहां से हम 1080P की quality में इसको download करेंगे download करने के लिए आपको नीचे एक option मिल रहा है export वाला इसपर आपको लिक करना है click करते ही guys आपके वीडियो download होने लगी guys कुछी second में हमारी वीडियो download हो जाएगी तो guys आप देख सकते हमारी वीडियो download हो चुकी है अब आपको नीचे एक option मिल रहा है save बाला इसपर आपको लिक करना है click करते ही guys आपकी यह video gallery में save हो जाएगी guys आपको save बाले option पर click करके video को gallery में save कर लेना है guys अगर आप save बाले option पर click नहीं करेंगे तो आपकी video gallery में save नहीं होगी तो आपको save बाले option पर click कर दना है तो guys आप देख सकते हमारी video gallery में save हो चुकी है तो guys आप अपनी फोटो लागार एक किसी बाल पेपर खो लागार real society status video बना सकते हैं guys अगर आपको video बनाने में कोई ही problem आ रही है तो आप मुझे मेरे Instagram पर message कर सकते हैं guys अगर ये video अच्छे लेगे हो तो video को like की जो चायाओ को subscribe कीजेए